Hello everyone, this is Anshu and welcome to revision classes. Discuss करेंगे आज organism and population के बारे में। ये डायग्राम देखने के बाद हमें समझ में ही नहीं आ रहा है कि इसमें क्या पढ़ना है और कहाँ से शुरुआत करनी है। But after completing this chapter आपके लिए ये बहुत ही आसान हो जाएगा कि ये शुरुआत कहाँ से है इसका और हर एक चीज़ जो यहाँ लिखी हुई है वो आपको क्रिस्टल क्लियर हो जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं इस चैप्टर को। यहाँ पे देखिए आप, ये जो डायग्राम है, यहाँ पे पहले हमने देखा है कि सबसे पहले एक एटम है, एटम से मॉलिक्यूल्स बने हैं और यही मॉलिक्यूल्स बाद में ऑर्गेनाइज होके सेल का फॉर्मेशन करते हैं। सेल क्या है? सेल हमारे बॉडी का स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट होता है। यही सेल्स जब सिमिलर टाइप के कई सारे सेल्स मिलते हैं तो यहाँ पे टिश्यू बना है। ये टिश्यू फिर से ऑर्गन, ऑर्गन से ऑर्गन सिस्टम, then organism, ऐसे ही करते हुए हम आ जाते हैं अपने biosphere के पास। बट अभी ऐसे हमने एक बार देखा तो ये थोड़ा सा मुश्किल है समझना। इसको हम अपने हैंड रिटन नोट में जब समझेंगे लिख के, तब हमारे लिए और आसान हो जाएगा ये। चलिए देखते हैं क्या है। ये एटम्स और मॉलिक्यूल्स, ये तो हमको याद ही रहेगा कि सबसे पहले आता है बेटा एटम और इस एटम के बाद बनते हैं मॉलिक्यूल्स। यहाँ पे तो कोई दिक्कत नहीं है, ये हमें पता है। अब यही मॉलिक्यूल ऑर्गेनाइज होते हैं, अपने आप को ऑर्गेनाइज करके सेल बना लिए। अब देखिए यहाँ से हमें पढ़ना है क्योंकि हम भी, हम लोग हैं बायोलॉजी के स्टूडेंट और हमें बायो के टर्म में ज़्यादा अच्छे से समझ आती है। तो एटम और मॉलिक्यूल कहीं ना कहीं हमें केमिस्ट्री वाली फीलिंग दे रहे थे, बट सेल्स, जैसे हमने सेल के बारे में सुना हमें लगा कि यस यहाँ पे कुछ बायोलॉजी वाला है। तो सेल क्या हो गया, चलो अपना एक मैंने यहाँ पे सेल बनाया। यही सेल जो है बाद में सिमिलर टाइप के जब सेल मिलेंगे, एक जैसे कई सारे सेल आपस में मिलके सेम फंक्शन को परफॉर्म करते हैं, तो वो बना लेते हैं टिश्यू। टिश्यू को बोलते हैं बेटा हिंदी में ऊतक, ठीक है। तो सेल ने बनाया टिश्यू, अब ये टिश्यू बनाते हैं बेटा ऑर्गन। क्या बनेगा टिश्यू से? ऑर्गन। ऑर्गन को हिंदी में बोलते हैं अंग। क्या हमने देखा? कोशिका। एक कोशिका ने ऊतक बनाया, ऊतक से अपना अंग बना। Cell, tissue and organ. Organ में क्या क्या हो सकते हैं, समझो कि मैं बता रही हूँ अगर आपको, तो ऑर्गन में अपना आ सकता है, मान लो एक लंग भी अपना ऑर्गन है, स्टमक भी क्या है, ऑर्गन है, एक ऑर्गन ही तो है। इसी तरह से और भी कई सारे ऑर्गन आप दे सकते हो, हार्ट भी एक क्या है, ऑर्गन है। तो ये सारे के सारे ऑर्गन अभी ऐसे सेपरेट हैं, अकेले हैं। जब ये कई सारे ऑर्गन आपस में मिल जाते हैं तो ये मिल के बनाते हैं बेटा ऑर्गन सिस्टम। क्या बनाएँगे ये? ऑर्गन सिस्टम बना लेते हैं। एक सिस्टम का मतलब वो साथ साथ में एक कोऑर्डिनेट होके काम करना शुरू कर देंगे तो ये एक सिस्टम बन जाएगा। अब ऑर्गन सिस्टम देखो क्या क्या हो सकते हैं। हार्ट वाले सिस्टम जो हैं कई सारे चीज़ों को अपने पास मिला के बना लेगा सर्कुलेटरी सिस्टम, जिसमें कि वो ब्लड का सर्कुलेशन कराएगा।
सर्कुलेटरी सिस्टम बनाना। ऐसे ही लंग वाले जो हैं वो रेस्पिरेटरी सिस्टम बना सकते हैं। देखो हमारे बॉडी में कैसे ये चीज़ें बनी हैं। रेस्पिरेटरी सिस्टम, इसी तरीके से स्टमक है और भी कई सारे ऑर्गन के साथ ये अपने आप को कंबाइन कराएगा और एक अच्छा सा कोऑर्डिनेशन बना के एक सिस्टम बनाएगा और उसको हम पढ़ते हैं डाइजेस्टिव सिस्टम। तो इसी तरीके से और भी कई सारे सिस्टम हैं, जैसे कि हमारे पास नर्वस सिस्टम है, ब्रेन वगैरह को लेकर। तो ये सारे के सारे जो सिस्टम अपने बॉडी में बन गए और सिस्टम जितने भी ये बने हैं ऑर्गन सिस्टम, वो एक अच्छी तरीके से अपने आप को ऑर्गेनाइज करके बनाते हैं एक organism. क्या बनता है बेटा? organism. तो हमने देखा है कि कैसे organism बनता है। organism का मतलब एक पर्टिकुलर इंसान की बात हो रही है कि एक इंसान के बनने में क्या-क्या हो सकता है। सबसे पहले एटम था, एटम ने बनाया मॉलिक्यूल, मॉलिक्यूल से बना है अपना सेल, जिसको कि हमने कोशिका बोला है। सेल क्या है बेटा? स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट है। स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट किसकी? हमारे बॉडी की, क्योंकि इसी से संरचना बनी है और यही कार्य करने के लिए सबसे छोटी इकाई होती, होती है हमारे शरीर की। सेल ने बनाया टिश्यू, टिश्यू को ऊतक बोला गया है, टिश्यू से ऑर्गन बना, ऑर्गन मिलके बनाएंगे ऑर्गन सिस्टम। ऑर्गन सिस्टम जब बन गया, एक सिस्टम पर्टिकुलर बन गया है जहाँ पे अच्छे से अब काम हो सकता है, तब हमने बनाया है organism. organism का मतलब एक इंडिविजुअल बन के तैयार हो गया है। अब देखो ये एक इंडिविजुअल जो है वो पर्टिकुलर किसी एक स्पीसीज का हो सकता है। जब हम हायरार्की पढ़ते हैं बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन में तो हम वहाँ पे क्या देखते हैं? स्पीसीज है, जीनस है, फैमिली है, ऑर्डर है, क्लास है, ये सारी की सारी चीज़ें हम वहाँ पे देखते हैं, किंगडम वगैरह तक जाते हैं। तो ये जो एक स्पीसीज है, स्पीसीज को आप कैसे समझोगे कि हम ये जो organism है उसको अभी एक स्पीसीज कह रहे हैं? अगर इसके पास ये एबिलिटी है कि वो आपस में क्या कर लें, इंटरब्रीड कर लें। इंटरब्रीड का मतलब एक स्पीसीज दूसरे अपने ही सेम स्पीसीज के किसी भी एक इंडिविजुअल के साथ शादी कर सकता है और शादी करने के बाद उस अपनी ऑफस्प्रिंग को प्रोड्यूस करा सकता है। इंटरब्रीड करने का मतलब होता है रिप्रोडक्शन की एबिलिटी सेम स्पीसीज में ही हो सकती है। फॉर एग्जाम्पल ये जो स्पीसीज है इसको हिंदी में हम जाति बोलते हैं, ये जाति हम जो कास्ट बोलते हैं उससे बिल्कुल अलग है। इस जाति में सारे के सारे ह्यूमंस आ जाएंगे। स्पीसीज का मतलब हम बोलें अगर तो जितने भी ह्यूमंस हैं, डॉग की अलग स्पीसीज होगी, इसके अलावा मच्छर जो है मान लो मस्का डोमेस्टिका उसकी अलग स्पीसीज होगी। तो ह्यूमन का रिप्रोडक्शन ह्यूमंस के साथ ही हो सकता है। एक ह्यूमन, चाहे वो ह्यूमन इंडिया का है चाहे वो ह्यूमन अफ्रीका का है, मगर वो आपस में इंटरब्रीड कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि वो दोनों ही एक स्पीसीज के हैं ह्यूमन के। Same condition for dog, same for Musca domestica जो, जो कि मच्छर है अपना।
इसके अलावा ऐसे ही प्लांट्स जो हैं उसमें भी जब हम पॉलन पिस्टल इंटरेक्शन पढ़ते हैं तो जो स्टिग्मा है वो अपने ही स्पीसीज के पॉलन को रिकॉग्नाइज करती है और पॉलिनेशन कराने के बाद रिप्रोडक्शन करने की उसको परमिशन देती है। तो अभी तक हमने यहाँ पे क्या समझा है कि हमने देखा है कि जो सेल था, सेल से मिलके बना था अपना टिश्यू, टिश्यू ने बनाया ऑर्गन, ऑर्गन ने बनाया ऑर्गन सिस्टम। देखो कैसे ये बनता जा रहा है, और ऑर्गन सिस्टम ने बना दिया हम लोगों का एक organism, जिसमें कि हम सब एक organism हैं। इस organism के बाद से अब हम आएँगे एक और हायरार्की में नया, जिसको हम बोलेंगे एक organism से अपना species बनता है। species कौन? जो आपस में इंटरब्रीड कर लें। इंटरब्रीडिंग का मतलब रिप्रोडक्शन कर सकते हैं आपस में। ये जो species है बेटा, अब इसका एक ग्रुप ले लो, ग्रुप ऑफ species, एक ही species का एक समूह है, उसको आप बोलोगे population. क्या बोलते हैं बेटा? Population. अब देखो population क्या होता है। हम जब देखते हैं ह्यूमन के केस में तो हम ह्यूमन population बोलेंगे। प्लांट के केस में जाओ तो कहीं केवल मैंगो ट्री है तो बोलोगे मैंगो का population है। तो यहाँ पे ये समझना है कि population में सिर्फ एक ही species जो है उसी के ग्रुप को लिया जाता है। इसको और अच्छे से समझते हैं। मान लो हम लोग गए हैं किसी भी आ, कहाँ पे चलें, पार्क में चलते हैं। उस पार्क में हमने देखा कि कई सारे ह्यूमन बींग्स घूम रहे हैं, ऐसे टहल रहे हैं मॉर्निंग के समय। तो ये जो ह्यूमन बीइंग टहल रहे थे पार्क में, उनके ग्रुप को हमने बोल दिया कि यहाँ पे ह्यूमन का population है। ठीक है बेटा। अब उसी पार्क में क्या सिर्फ और सिर्फ ह्यूमन बींग्स होंगे? नहीं, उस पार्क में और क्या-क्या हो सकते हैं ह्यूमंस के अलावा? मान लो कुछ अपने ह्यूमन बींग्स थे जो कि टहल रहे हैं आदमी, इनके साथ साथ वहाँ पे कुछ बर्ड्स होंगी जो कि उड़ रही होंगी ऊपर आकाश में। बर्ड्स के साथ साथ नीचे देखो पार्क में ही कहीं ना कहीं कुछ चूहे भी होंगे या फिर कुछ और भी organism हो सकते हैं, कुछ प्लांट होंगे वहाँ पे। देख रहे हो ना बेटा कितनी सारी चीज़ें हैं वहाँ पे। तो अभी तक केवल हमने एक species को उठाया तो उसके ग्रुप को हमने बोल दिया population, मगर उसी जगह पे और भी जितने लिविंग organism थे उनमें कई सारों, कई सारा population हो सकता है ना। ये प्लांट का population है, ये ह्यूमन का population है, ये रैट का population है, ये बर्ड्स का population है। तो अगर हम बोलें कि ग्रुप ऑफ population, कई सारे population का ग्रुप बना लो, तो उसको बोला जाता है क्या? तो उसको बोलते हैं बेटा community. क्या बोलोगे उसको? community. अब समझ में आया कि population और community क्या होती है, इसका डेफिनेशन भी पूछा जाता है। तो हम species से लेके चलेंगे। species अपनी सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट है और एक organism जो है जो आपस में इंटरब्रीड कर सकते हैं उनको हमने एक species बोल दिया। इस species में किसी भी पर्टिकुलर एक species को उठाओ और उसके ग्रुप को आप population बोल दोगे। जैसे कि मान लो हम कहीं घूमने गए हैं, वहाँ जितने ह्यूमंस निकले हमने बोल दिया यहाँ पे ये ह्यूमंस की population है।
अब जहाँ भी भी आप जाओगे वहाँ आप अकेले सेपरेट तो रहोगे नहीं, आसपास और भी चीज़ें होती हैं, तो उन सभी के Population का ग्रुप बनाओ कि हम कुछ यहाँ पे मानव हैं, कुछ यहाँ पे पेड़ पौधे हैं, कुछ और भी जीव जंतु हैं, कुछ पंछियाँ हैं। अगर मान लो ये तालाब रहता तो वहाँ भी कई सारे जीव रहते। तो हर एक ग्रुप के जो Population थे उन Population का एक ग्रुप बना दो और उसको बोल दोगे community. समझ आया बेटा? Community हमने समझ लिया। अब ये जो community जहाँ रह रही है, क्या वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ जीवित लोग ही हैं, लिविंग organism? बिल्कुल नहीं। ये community जो है, मान लो अपना ये जो community था, यहाँ पे कुछ मानव थे, यहाँ पे इनके साथ ही साथ में कुछ पक्षियाँ भी उड़ रही थी, कुछ ऐसे जीव जंतु थे जो ऐसे थे, कुछ पेड़ पौधे भी थे ना। इनके साथ और क्या हो सकता है सोचिए, इन जितने भी लिविंग organism हैं उनके साथ में कहीं ना कहीं हमको दिखाई देंगे कि कुछ नॉन लिविंग थिंग्स भी हैं। जैसे मान लो अभी बारिश आ गई, बारिश नहीं भी आए तो कुछ ह्यूमिडिटी एयर में होती है ना, तो ये क्या है, नॉन लिविंग है। सनलाइट आ रही होगी वहाँ कहीं ना कहीं से, सूर्य का प्रकाश है, दिन है तो सूर्य का प्रकाश होगा, रात है तभी भी वहाँ पे कुछ ना कुछ रहता ही है, एयर तो रहेगा नहीं ऑल टाइम, चाहे रात हो दिन हो कुछ भी हो। एयर हो गया, सनलाइट हो गया, वाटर हो गया, सॉइल हो गया, ये सारे के सारे नॉन लिविंग कुछ एलिमेंट भी प्रेजेंट होते हैं। तो community जो अपना था, community का मतलब जितने भी Population थे सबका ग्रुप बना लिया हमने। इस community के साथ जब आप नॉन लिविंग एलिमेंट को भी जोड़ लोगे, नॉन लिविंग एलिमेंट में क्या क्या आ गया, एयर आ गया, सॉइल आ गया, वाटर आ गया, सनलाइट आ गया, तो ये आपस में जब मिल जाते हैं तो ये बनाते हैं बेटा ecosystem. क्या बनाते हैं? Ecosystem. अभी तक हमने क्या देख लिया कि हमने शुरुआत किया था एक सेल से, सेल से आते आते हमने organism बनाया, organism में species को समझा, species के ग्रुप को population बोला, कई सारे population यहाँ पे थे, उनके ग्रुप को हमने community बोल दिया। देखो यहाँ पे कई सारे population हैं। इस community के साथ जहाँ ये community रहती है वहाँ कई सारे नॉन लिविंग फैक्टर्स भी होते हैं, क्योंकि हम कभी भी विदाउट नॉन लिविंग फैक्टर के ज़िंदा नहीं रह सकते। बिना एयर के हम सांस नहीं लेंगे, पानी के बिना हम जी नहीं सकते हैं। ऐसे ही जो हमारा घर होता है वहाँ भी तो हर एक चीज़ नॉन लिविंग एलिमेंट से ही मिलके बना है। तो वो दोनों जब आपस में मिलते हैं तो इसको हम बोलते हैं ecosystem. Then अगर आपसे पूछें कि ecosystem क्या है तो आप क्या बताओगे? एक ऐसा सिस्टम जहाँ पे लिविंग और नॉन लिविंग दो तरीके के हमारे फैक्टर्स होते हैं और वो आपस में इंटरेक्ट भी करते हैं, उसी को हम क्या बोलते हैं? ecosystem बोलते हैं। अब देखिए इंटरेक्शन कैसे ये करेंगे आपस में, इसको समझते हैं लिविंग और नॉन लिविंग। बहुत ही आसान है बेटा। देखो अभी मैं एक सिर्फ प्लांट का लेके चल रही हूँ कि ये मान लो अपना प्लांट है, कैसे एक लिविंग organism नॉन लिविंग के साथ कोरिलेट करता है। देखिए बिना उसके, बिना लिविंग, लिविंग organism कभी भी बेटा सर्वाइव नहीं कर सकता है अगर उसके आसपास नॉन लिविंग फैक्टर्स ना हो। देखिए यहाँ पे हम कुछ लीव्स बनाते हैं, कलर ही गलत चूज कर लिया, बट यस ये लीफ है मान लो, यहाँ पे उसका फ्लावर बना लो। अब यहाँ पे देखो अगर इसमें सनलाइट ना दो आप, वाटर ना दो, एयर ना रहे, ऑक्सीजन कार्बन डाइऑक्साइड के एक्सचेंज के लिए, तो या क्या ये प्लांट जो है वो सर्वाइव कर पाएगा? बिल्कुल नहीं। और अगर ये प्लांट नहीं सर्वाइव कर पाएगा तो क्या हम लोग जिंदा रह पाएँगे या जितने भी organism है वो भी नहीं जिंदा रहेंगे? तो प्लांट को जो खाते हैं उनको हमने हर्बीवोर्स बोला है। हर्बीवोर्स में हम सब लोग जो भी प्लांट को खाते हैं, अगर प्लांट नहीं रहेगा तो हर्बीवोर्स नहीं रहेंगे, हर्बीवोर्स नहीं रहेंगे तो जो उनको खाता है कार्निवोर्स वो नहीं रहेगा। तो हमने क्या देखा कि अल्टीमेट ये प्लांट डिपेंडेंट है नॉन लिविंग थिंग्स पे, और इसके साथ ये जितने लोग हैं वो सब भी किस पे डिपेंडेंट हैं? नॉन लिविंग फैक्टर पे ही डिपेंडेंट हैं। तो यहाँ पे होता है इंटरेक्शन किसके किसके बीच में? Interaction between living and non living element. And इसी इंटरेक्शन को बोला गया है बेटा ecosystem. एक सिस्टम बन गया है इस इंटरेक्शन से। अब देखो यहाँ पे मैं आपको और अच्छे से समझाती हूँ कि ये प्लांट सन से क्या लेता है? लाइट लेता है। लाइट के प्रेजेंस में प्लांट की जो लीफ है ये, ये क्या करती है? फोटोसिंथेसिस करती है, और फोटोसिंथेसिस करके ये बनाती है खाना, और इसी खाने की वजह से प्लांट ग्रोथ करता है और इसका ये फ्लावरिंग वगैरह जो भी होना है होता है। तो लाइट का इंपॉर्टेंस समझा आपने। एयर में कई सारी गैसेज हैं जिसमें सी ओ टू, ओ टू सब हैं, तो यहाँ से वो कार्बन डाइऑक्साइड लेती है और ऑक्सीजन को छोड़ती है। जो ऑक्सीजन जितने भी हर्बीवोर्स हैं या फिर जितने भी कार्निवोर्स हैं सबके लिए ज़रूरी है। ज़मीन के अंदर जो इसकी रूट है यहाँ से वाटर लेती है और इसी वाटर से ये अपना ये पूरा फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस कराती है। तो हमने समझ लिया कि कैसे एक लिविंग organism डिपेंडेंट होता है नॉन लिविंग फैक्टर्स पे। ठीक है बेटा, अब चलिए हम ecosystem तक पहुँच गए थे। अब ecosystem के बाद हम देखते हैं कि अपना आगे क्या होता है। तो हम कहाँ तक आए थे बेटा? हम आ गए थे species से population पे, और population से कहाँ गए थे हम? community पे, और community से हम चले गए थे अब ecosystem पे। यहाँ तक समझ लिया था ना? species क्या है? आपस में वो करता है इंटरब्रीड। Population क्या है? Group of species, group of species. Community क्या है? Group of population. और ecosystem क्या है? Community plus नॉन लिविंग फैक्टर ये बन गया है ecosystem, ठीक है। अब अगर ecosystem हम कई सारा उठाएँ, मान लो यहाँ पे एक फॉरेस्ट है, फॉरेस्ट में भी ecosystem होगा, उसी फॉरेस्ट के साथ साथ वहीं पे कोई पॉन्ड है तो पॉन्ड में भी तो ecosystem होगा। इस पॉन्ड के अंदर क्या-क्या हो सकता है, मान लो ये पॉन्ड है तो यहाँ पे कुछ बड़ी मछलियाँ होंगी, कुछ छोटी मछलियाँ होंगी, कुछ प्लांट भी लगे होंगे जिनको एल्गी बोलते हो, कुछ एल्गी या शैवाल लगे होंगे यहाँ पे, मेढक होगा, इसके यहाँ पे कुछ प्लांट लगे होते हैं प्लांट, ठीक है। सॉइल भी आती है, बाहर ऊपर अपने सनलाइट से लाइट भी आती है यहाँ पे, एयर भी आएगा, ऑक्सीजन लेंगे सब और सी ओ टू छोड़ेंगे ऊपर। तो कई सारे छोटे-छोटे organism भी होते हैं, तो ये भी एक ecosystem बन गया है ना बेटा, group of population, non living thing बन गया ecosystem. ये पॉन्ड वाला है। फॉरेस्ट वाले में क्या होगा, कई सारे आपको ट्री दिखाई देंगे, ट्री का population, कई सारी ग्रास होंगी यहाँ पे, ग्रास का population, इस ग्रास में कई सारे organism भी होंगे, अगर फॉरेस्ट है तो वहाँ पे शेर वगैरह भी होंगे, कई सारे organism होंगे, तो उनका population यहाँ पे दिखाई देगा। अब अगर हम किसी एक पर्टिकुलर एरिया को देखें जो वहाँ जहाँ पे टेम्परेचर हो गया, रेनफॉल हो गया, टेम्परेचर की बात कर लीजिए, रेनफॉल की बात कर लीजिए, ये सब क्या रहता है, एक जैसा रहता है, तो उसको हम बोल देते हैं biome. तो हमने क्या देखा बेटा कि ecosystem में जब हम कई एक लार्ज एरिया देखते हैं जहाँ पे टेम्परेचर और रेनफॉल इक्वल रहता है, उसको हम बोल देते हैं biome. और ये biome आगे चल के बनाता है biosphere. क्या बनाता है बेटा, biosphere. Biosphere क्या है, वह जगह जहाँ पे लाइफ एग्जिस्ट कर सकती है। तो हमने क्या देख लिया कि हम एक एटम से शुरू किए थे और एटम से शुरू करके वहाँ तक पहुँच गए जहाँ कहीं भी लाइफ एग्जिस्ट कर सकती है। Biosphere में कहाँ कहाँ लाइफ आप देख सकते हो, या तो आप देख सकते हो लिथोस्फीयर ज़मीन पर, या तो आप देख सकते हो एयर में भी, एटमॉस्फेयर भी हो सकता है, या तो आप देख सकते हो पानी के अंदर हाइड्रोस्फीयर। तो ये पूरा जो था वो एक ओवरव्यू था organism और population का कि कैसे organism से population बना है, population कैसे आगे चल के community ecosystem बनाता है। Ecosystem लार्ज एरिया में है जहाँ पे टेम्परेचर और रेनफॉल जनरली इक्वल रहता है, उसको हमने biome बोल दिया, और यही biome आगे चल के बना लिया biosphere जहाँ पे लाइफ एग्जिस्ट कर सकती है। तो ये पूरा वीडियो था हमारा organism और population का एक जनरल अंडरस्टैंडिंग के लिए। ऐसे ही इस चैप्टर के और भी वीडियोस के लिए आप इस चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए एंड यस, कमेंट सेक्शन में मुझे लिख के बताइए कि अगला वीडियो आपको किस चैप्टर के कौन से टॉपिक पे चाहिए। Thank you for watching.